तो सुआगत है दोस्तों फिर से एक नए ब्लॉग में को आज का जो ब्लॉग है मिड़वेह रिज़ोर्ट में एक रिसेप्षण पार्टी को है जिसमें डेकुरेशन हम लोग कर रहे हैं पार्टी के लिए लोहा टीम के सभी लोग लगे हुए हैं रिसेप्शन पार्टी का तयारी कर रहे हैं देखे उपर से हाई कर रहा है अक्षे पतकाल और नीचे हमारे लोहा टीम के लोग जो डेकोरेशन कर रहे हैं इनसे आपको मिलाते हैं यह देखिए यह है बबन भाई जो डेकोरेशन का मास्टर है और यह है मिस्टर परमोध रकड़ा जो अभी पूरा देकोरेशन समाले हुए है और हमारे साइड इंचाज है मिस्टर हीरा लाल इन्हीं कर कमलो द्वारा पूरा डेकोरेशन होता है तो डेकोरेशन का डिजाइन यही करवाते हैं और आप लोग को आर मिलाते हैं यह देखिए इधर और भी लोहा टीम के लोग लगे हुए है मिस्टर कार्टिक, मिस्टर चिंटू, मिस्टर टिप्पू और मिस्टर सूरज तो पूरा त्यारी कर रहे हैं लोग पाटी का और हम भी अब आ गये हैं तो हम भी अब इनके साथ थोड़ा पाटी का त्यारी करवाएंगे तो चलिए दोस्तो पाटी का त्यारी करवाते हैं और आगे दिखाते हैं आप लोग को कि कैसे कैसे त्यारी हो रहा है तो दोस्तो अचानक से बहुत ही तेज हवा तुपान आने शुरू हो गया है तो डेकोरेशन हमारा देख रहे हैं कैसे उड़ रहा है और हलका हलका भी बारिस भी शुरू हो गया है तो मैं भागते हुए आया बारिस से बचने के लिए और यह देखिए हीरा अपना टुक टुक लेके आया है हाई कर रहा है दोस्तो मैं अभी यहां से हॉल में जाओंगा वहां पर बारिस से बचने के लिए तो मैं दवड़ते हुए अभी हॉल के अंदर जा रहा हूं तो यह देखिए अक्षे पतकाल मुझे बुला रहा है कि जल्दी आई यह दोस्तो देखिए हॉल के अंदर हम आ गये हैं बारिस से बचने के लिए और बारिस थोड़ा तेज हो जुका है और यह देखिए बहुत ही तेज बारिस हो रहा अभी तो आज का पाटी का सेटप अधूरा रह गया है बारिस के वज़़े से और बारिस पुरा कचड़ा कर दे रहा हमारा सारा डेकुरेशन हवा से उड़ जा रहा है बहुत तेज बारिस हो रहा है अब ऐसे में डेकोरेशन नहीं हो पा रहा है तो अब हम बारिस रुखने का वेट कर रहे हैं बारिस जैसे रुखता है तो हम लोग फिर से डेकोरेशन करेंगे रहें और आपलोंको दिखाएंगे तो चले दोस्तों पानी अब छूट चुका है और पाटी का तैहारी हो रहा है यह देखिए टेबल और चेयर सब लग रहा है और पुरा खाना का सेटप इधर लग रहा है दिखाते हैं आप लोगों ईए खाना का सेटप इधर रहेगा एक कौन सा काउंटर लगा रहा है संतोस भाई मोक्टेल काउंटर है अच्छा यह सेलफी पॉइंट बना है जहाँ पर सेलफी ले सकते हैं त्यारी अब लगभा कंप्लीट हो चुका है यह देखिए मिडवे का गोल गपा वला ठेला है और इधर स्टेज बना हुआ है इस्टेज देखिए इस्टेज भी तयार है और यह देखिए और यह रोसन भाई लेकिन रोसन नहीं हो पा रहा है यह सब दोस्तों रात में दिखाएंगे भी तो काफी खुबसूरत लगेगा अभी पूरा तैयारी कंप्लीट नहीं हुआ है सब कुछ लग जाने के बाद जो खुबसूरती है और दिखाई देगा तो अभी इतना ही बनाते हैं पूरा कंप्लीट हो जाने के बाद फिर व्लोक दिखाएंगे आप लोग तो फाइनली दोस्तों सारा सेट अप हो चुका है अब चलिए आप लोग को दिखाते हैं इस पार्टी कैसा हो रहा है पीछे सेट अप कैसा लगा हुआ है हमारा डेकोरेशन कैसा है आपको सभी कुछ दिखाते हैं पीछे चलके तो चलिए चलते हैं यह देखिए नाइट का भ्यूर यह आगे का है पीछे चलके दिखाते हैं अभी कैसा है लाइटिंग यह देखिए फूरा सेट अप हो चुका है और इधर दिदी लोग फुचका वेचने का तयारी कर रही है देखिए इधर गोलगापपा का ठेला लगा हुआ है और यहां पर डीजे लगा है यह देखिए स्टेज कितना अच्छा लग रहा लाइट में यह एरिया है बैठने के लिए सोफा लगा हुआ है और इधर मैं दिखाता हूँ आपको को खाना का सेट अप जो लगा है यह देखिए खाना का सेट अप लग चुका है जर बिट्टू हाई क्या बना रहे हैं जिलेवी का तयारी हो रहा है ना सेलिया और सल्मान भाई आप क्या बना रहे हैं क्या है यह यह क्या बलते हैं पालक कुड़ी है ना पालक कुड़ी का तयारी कि अब भी सेट अब लगा है सब में खाना नहीं लगा है अब खाना लग जाता है तो फिर से दिखाएंगे हम आप लोगों को यह देखिए फ्रूट काउंटर है यह हमारे में सेफ है ने मय भाइन तर Rand tयारी हो गया ना यहाँ लीटी लीटी शेखने का तयारी हो रहा हैं अब हैं कर दो सेट अब देख लेत दोस्तों अब पार्टी सुरू होगा तो फिर दिखाएंगे क्या-क्या खाने में है आज वेजिटेरियन खाना है ऐसे दोस्तों पाटी शुरू कफी स्टाल में टाटर के बाद में पॉर्ष भी स्टार्ट हो गया है दोस्तों यह देखिए यह है हमारे रोहित भाई इस पुड़ाव है दोस्तों और यह है दाल मखनी और यह है मिक्स वेजिटेबल यह है दोस्तों पनीर लबापदार और यह मलाइक आफ्ता उर्मापड खतम हो चुका है अब इदर है नॉन वेज अब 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 और यह चिकर, अधर है पूड़ी, फालक कचोड़ी, अधर नन है, अधर विटूब है जिनने भी बना रहे हैं, अधर यह देखिये, बिटू भाई जिलेवी बना रहे हैं, अब चली दोस्तों, रिस स्टेपधन का जो स्टेज है उधर चलते हैं, और दिखाते हैं आप लोगों कहते हैं, जो इस दो पर दो इंगा है, आप तो लड़का लड़की, इंगा शाए, इसे थे थे उतना तुका। और इधर लगा हुआ है गोलगापपा का ठेला जिसमें राम भाई टिक्की बेच रहे हैं और इधर दुबे जी कुछका का स्ट्रोल लगाया हुए है दोस्तों पार्टी कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा अब हम लोगाप निकलने वाले हैं लके नहां के बाई दोस्तों पार्टी का ले जाएगा जब है वाले हैं बाहँ पार्टी कैसा लगाप लगाप निकलने वाले हैं पार्टी कैसा लगाप लेगा है झाल झाल